हे हेलो गाइस, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं Copper Carbonate और Copper Oxide. यहाँ पे हम कॉपर टू ऑक्साइड बनाने वाले हैं, यानी सेकंड ऑक्सीडेशन स्टेट वाला। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये डिमांडेड वीडियो थी मेरे एक SUBSCRIBER की या फिर कह लो मेरे एक व्यूअर की। दोस्तों मुझे पता है आप में से काफ़ी सारे लोगों की डिमांड है मर्क्यूरी की, रॉकेट साइंस की, लेकिन रॉकेट साइंस वाली इसलिए नहीं पॉसिबल है क्योंकि इस समय पानी भरा हुआ है। जहाँ पर मैं लॉन्च करता था ना, वहाँ सब जहाँ पर पानी भरा हुआ है। मैं आपको जल्दी एक वीडियो लेके आऊँगा जो कि डिटेल्ड थ्योरी होगी with motor testing, starting motor testing होगी, उसके ऊपर मैं वीडियो लेके आऊँगा बहुत ही जल्द। और हाँ दोस्तों, मर्क्यूरी वाले पे मैं अभी भी काम कर रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ कैसे स्टार्ट करें, वैसे बताने को तुरंत बता सकता हूँ आपको कि कैसे आपको स्टार्ट करना है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ काफ़ी चीप हो, काफ़ी अच्छा हो, जो जिससे आप हर कोई कर सके। मैं सिंदूर से स्टार्ट करने की सोच रहा था क्योंकि सिंदूर जो होता है उसके अंदर पहले होता था मर्क्यूरिक सल्फाइड यानी सिनाबार, आप जानते होंगे, एच जी एस। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ भाई, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों Copper Oxide या फिर Copper Carbonate बनाने के लिए सबसे पहले इंग्रेडिएंट जो है आपको चाहिए होगा वो है Copper Sulphate. यहाँ पे मैं Copper Sulphate के क्रिस्टल ले रहा हूँ, आप Copper Sulphate का सोल्यूशन ले सकते हो क्योंकि अल्टीमेटली हम इसको इसका जो सोल्यूशन बनाने वाले हैं। अगर आपको नहीं पता कि Copper Sulphate कैसे बनाते हैं तो मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, आप उसे देख सकते हैं। या फिर आप चाहो तो इसे ई कॉमर्स साइट यानी अमेजॉन या फिर फ्लिपकार्ट या फिर स्नैपडील चाहे जहाँ से खरीद सकते हो। अगर आप खरीदना चाहते हो तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो ये है मेरे पास Copper Sulphate. अब सिंपली उसके बाद आपको चाहिए होगा सोडियम कार्बोनेट। अब ये जो सोडियम कार्बोनेट होता है दोस्तों ना, ये मीठा सोडा सा बनता है। जो मीठा सोडा होता है आपको किराने की दुकान पे मिल जाएगा। जो मीठा सोडा होता है ना दोस्तों, केमिकली होता है सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब होता क्या है कि जब आप मीठे सोडे को ना हीट कर देते हो थोड़े से टेम्परेचर पर, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल छोड़ देता है, थोड़ा सा सॉरी वाटर मॉलिक्यूल छोड़ देता है, और उसके बाद वो कन्वर्ट हो जाता है आ, सोडियम कार्बोनेट में। तो इस तरह से मैं सोडियम कार्बोनेट बना लिया है। अगर आपके पास सोडियम कार्बोनेट नहीं है, फिर हीटिंग की व्यवस्था नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, सिंपली आप सोडियम बाइकार्बोनेट यानी मीठा सोडा सीधा सीधा इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास है ये Copper Sulphate, सोडियम कार्बोनेट। अब मैं सिंपली करता क्या हूँ, ये जो कॉपर कार, Copper Sulphate है मेरे पास करीब फिफ्टी ग्राम्स है। तो मैं यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं करीब इसे सिक्स हंड्रेड मिलीलीटर वाटर में डिजॉल्व कर लूँगा। यहाँ पे मेरे पास फोर हंड्रेड मिलीलीटर वाटर है, लेकिन मैं अभी इसको डाल दूँ, उसके बाद थोड़ा सा पानी और डाल दूँगा। और मेरे पास ग्लास रॉड तो शायद आज मेरा नीचे कहीं छूट गया है, मैं लाया नहीं उसे। यहाँ पे मैं पेंसिल का इस्तेमाल करते हुए इसे डिज़ोल्व कर लेता हूँ। और यहाँ पे मैं 400 मिलीलीटर मेरा पानी था, यहाँ पे आप दिख-, दिखाता हूँ दोस्तों आपको। तो देखो ये 400 मिलीलीटर है, लेकिन अभी मैं इसको 600 मिलीलीटर डाइल्यूट करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं इसे डिज़ोल्व कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास 600 मिलीलीटर से थोड़ा सा सोल्यूशन जो है ज़्यादा हो गया क्योंकि मैं इसे पूरा डिजॉल्व करना चाहता था। तो यहाँ पे मेरे पास एक copper sulphate का सोल्यूशन है। अब हम सिंपली करेंगे क्या दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास 200 मिलीलीटर जो है पानी है। अब इसमें मैं क्या करूँगा, मैं करीब 30 ग्राम जो है सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर सोडियम कार्बोनेट मिला दूंगा। इस केस में मैं सोडियम कार्बोनेट मिला रहा हूँ। और हाँ गाइस, आप इसे पूरा मिलाओ, अगर आपका जो सॉल्वेंट है यानी जो वाटर है इसका वॉल्यूम घटता है तो आप इसमें थोड़ा सा और मिला सकते हो, क्योंकि हमें करना क्या है, बस हमें सल्फेट आयंस को सोडियम के साथ रिएक्ट करवाना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना हमको। और प्रसिपिटेशन होगा यहाँ पे। दो प्रसिपिटेट क्या होता है दोस्तों, जब आप कोई दो सोल्यूशन क्लियर सोल्यूशन, जैसे ये copper sulphate है ना, है एकदम क्लियर सोल्यूशन है, और उसके बाद मान लो आप न, आपके पास नमक पानी है, इसका क्लियर सोल्यूशन है, आज जब इन दोनों को मिला दो तो होगा क्या कि कोई प्रसिपिटेट बन जाए। हालांकि नमक पानी के केस में नहीं बनेगा। अगर एक कोई सॉलिड बन जाता है रिएक्शन के दौरान तो उसे हम प्रसिपिटेट कहते हैं। यहाँ बीकर के नीचे या फिर किसी भी वेसल के नीचे जिसमें आप रिएक्शन करवाओगे उसके अंदर नीचे आके वो बैठ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपली मैंने क्या किया, मैंने सोडियम कार्बोनेट का सोल्यूशन बना लिया है। अब आपको करना क्या है, कुछ नहीं, copper sulphate का सोल्यूशन है, सोडियम कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट का सोल्यूशन है, और उसके बाद आपको सिंपली धीरे धीरे इस सोल्यूशन को ऐड करना है। देखो जैसे ही मैंने इसके अंदर ऐड किया ना, आपने देखा होगा कि क्या हुआ। मैं थोड़ा अकेले शूट कर रहा हूँ ना, आपको दिखा नहीं सकता, लेकिन अभी देखना मैं अगर पूरा डाल दूँ ना तो ये देखो अंदर यार कितनी मस्त रिएक्शन हो रही है। <laughs> एकदम थोड़ा copper sulphate ना थोड़ा एसिडिक टाइप का होता है, क्योंकि एक सल्फ्यूरिक एसिड इसमें सल्फेट आयंस होते हैं ना, उस हिसाब से बनाया जाता है। तो ये जो आप फिनोमेना देख रहे हो, जो झाग बन रहे हैं और थोड़ी सी गैस निकल रही है, इसे कहते हैं एफरवेसेंस। आपने पढ़ा होगा कि कार्बोक्सिलिक एसिड या फिर कोई भी एसिड होता है जब रिएक्ट करता है सोडियम कार्बोनेट से तो इस तरह का एफरवेसेंस शो करता है। तो यहाँ पे मैं सिंपली इसे इस तरह करता रहता हूँ और आपको पूरा जो है इसके अंदर, अब आपको थोड़ा आराम आराम से डालना है। यहाँ पे देखो ये एकदम बढ़िया इसके ऊपर तक आ चुका है, इसलिए मैं थोड़ा आराम आराम से डाल रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पे देख सकते होगे कि सोडियम कार्बोनेट और copper sulphate के बीच में रिएक्शन होती है तो क्या होता है। अब यहाँ पे हमारा जो copper carbonate है वो सेम इसी कलर का है। अब ये क्या करेगा, ये नीचे सॉलिड के फॉर्म में आके बैठ जाएगा और उसके बाद आपको सिंपली करना क्या है, सेडिमेंटेशन हो रहा है, डिकेंटेशन आपको कर देना है। डिकेंटेशन करने का मतलब ये होता है कि ऊपर नीचे अगर कोई सॉलिड बैठ जाता है उसके ऊपर जितनी लिक्विड होती है उसे सुपरनेटेंट लिक्विड कहते हैं, ठीक है। तो उस लिक्विड को आप डिस्कार्ड कर दो, यानी उस डिस्कार्ड करने के प्रोसेस को डिकेंटेशन कहते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैं क्या करता हूँ, मैं अभी और डालता हूँ और आप ध्यान से देखोगे ना दोस्तों, मैं अभी आपको उस साइड आके दिखाऊंगा तो यहाँ पे सॉलिड पार्टिकल बन चुके हैं। और यहाँ पे मेरे पास सोडियम कार्बोनेट जो था वो पूरा पूरा डिजॉल्व नहीं हुआ, मैं उसे पूरा पूरा डिजॉल्व करूँगा। फिफ्टी थर्टी ग्राम था तो मैं थर्टी थर्टी ग्राम जो है इसमें बढ़िया से डाल दूँगा।
थोड़ा आराम आराम से डालें दोस्तों। मैं इस तरह से पूरा डाल लेता हूँ ना, अभी टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा ना, धीरे धीरे करके डाल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। सो गाइस आप देख सकते होंगे कि मैंने अपना वॉल्यूम जो है बढ़ाकर 850 या करीब 910 मिलीलीटर के आसपास कर लिया है। यहाँ पे दोस्तों मैंने सिंपली किया क्या, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने कहा था ना मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखो दोस्तों मैंने सिंपली क्या किया था, एक Copper sulphate का सोल्यूशन बनाया और उसके अंदर मैंने सोडियम कार्बोनेट का सोल्यूशन डाल दिया। अब होगा क्या दोस्तों, इससे इससे एक रिएक्शन हुई जिसमें आप कह सकते हो कि डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हुई। हालांकि आप लोगों ने कहा था आपको थोड़ा सा डेप्थ एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो मैं आपको बताऊँ यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे Copper Carbonate ना बनकर basic Copper Carbonate बनना है। अगर आप मुझे बता पाओ कि Copper Carbonate copper base और basic Copper Carbonate में अंतर क्या होता है तो मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे मेरे पास है basic Copper Carbonate जो कि प्रसिपिटेट होकर यहाँ नीचे बॉटम में बैठ जाएगा और उसके बाद हम उसे निकाल लेंगे। ठीक है दोस्तों, और उसके साथ साथ सोल्यूशन में मिलेगा हमारे पास सोडियम sulphate और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है बबल आउट कर जाएगी, यानी निकल जाएगी। यहाँ पर आप दिखाता हूँ कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है निकल रही है। ये जो बबल्स देख रहे हो कार्बन डाइऑक्साइड के ही हैं। तो गाइस कुछ इस तरह से आप बनाते हो Copper Carbonate. और यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको लाइनें दिख रही होंगी, कड़ी पतली पतली लाइनें दिख रही होंगी। ये क्या कर रहा है, ये जो बड़े बड़े चंक्स रह गए हैं सोडियम कार्बोनेट के ना, वो Copper sulphate के साथ रिएक्शन करके नीचे आ रहे हैं, नीचे बैठ रहे हैं। तो कुछ ऐसा ही हो रहा है गाइस। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आपको Copper Carbonate मिल जाएगा, ये नीचे आके प्रसिपिटेट हो जाएगा, आपको उसे निकाल लेना है, तीन चार बार डिस्टिल्ड वाटर से धो लेना है। फिर उसके बाद आपके पास होगा Copper Carbonate. आप उसे हीट करके एक काले कलर के कंपाउंड में कन्वर्ट कर सकते हो, जिसे कहते हैं Copper Oxide। वो काफ़ी यूज़फुल कंपाउंड होता है। और यहाँ पे हमारे पास Copper Carbonate है, ये भी काफ़ी यूज़फुल होता है। और मैं आपको ऊपर से दिखाऊंगा इस, तो ये देखो कितना अच्छा लग रहा है, वाह, जैसे लग रहा है छोटे छोटे एटॉमिक बॉम्ब्स फूट रहे हैं, वाह। <laughs> तो दोस्तों चलिए देखिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसे प्रसिपिटेट हो जाने देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस करीब आधे घंटे के बाद यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि हमें दो डिस्टिंक्ट लेयर मिल चुकी हैं। ऊपर वाला जो सोल्यूशन है सोडियम sulphate का और Copper sulphate का, या फिर अनरिएक्टेड सोडियम कार्बोनेट आयंस होंगे इसके अंदर, ठीक है, आयंस कह रहा हूँ, सोडियम कार्बोनेट होगा। और यहाँ पे नीचे मेरे पास आ गया है Copper Carbonate का प्रसिपिटेट। अब सिंपली होगा क्या, ये नीचे आके एकदम बढ़िया से बैठ जाएगा, सॉलिड के फॉर्म में आ जाएगा। उसके बाद हम इसके ऊपर के लिक्विड को निकाल लेंगे सिरिंज की मदद से, और फिर सिंपली ऐसे बाहर बीकर की मदद से डिकेंट कर देंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप बना सकते हो Copper Carbonate। और जब ये सूखा हो जाए या यानी सॉलिड के फॉर्म में मिल जाएगा आपको, तो आप इसे पाँच छः बार पानी से, डिस्टिल्ड वाटर से या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड से धुल सकते हो। उसके बाद आपको पास मिल जाएगा बढ़िया प्योर Copper Carbonate। तो चलिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होएगा अगर मैं आपको पूरा दिखाने लगूंगा। तो जब ये नीचे बैठ जाएगा तो मैं इसे निकाल के सुखा लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे है मेरे पास Copper Carbonate जो कि मैंने निकाल लिया है अपने सॉल्यूशन से।
और गाइस देख सकते हो मुझे काफ़ी ज़्यादा मिला है भाई। आप सोच रहे होगे कि आपको करीब ज़्यादा मिलता है ना, सोल्यूशन को देख के अंदाज़ा लगा रहे होगे, लेकिन ऐसा नहीं होता दोस्तों, क्योंकि जो सोल्यूशन होता है ना उसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है, बहुत ज़्यादा मतलब सॉल्वेंट ही होता है। जो प्रेसिपिटेट होता है ना उसका वॉल्यूम काफ़ी कम होता है, काफ़ी कम। अगर आप उसे एक दिन के लिए छोड़ोगे ना सोल्यूशन को, हाँ, तो काफ़ी कम मिलेगा आपको, मतलब वॉल्यूम जो होगा कॉपर Copper carbonate के प्रेसिपिटेट काफ़ी कम होगा इन कंपेरिजन टू सॉल्वेंट के। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं एक टिश्यू पेपर लेता हूँ और उसके बाद इसे इसके ऊपर निकाल लेता हूँ और उसके बाद एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेता हूँ, क्योंकि बीकर में तो रखूँगा नहीं। वाह, सबसे गंदी बात इन बीकर्स की, चिपक जाते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते होगे कि मेरे पास Copper Carbonate मिल चुका है। अब हम सिंपली इसे Copper Oxide में कन्वर्ट कर देंगे। मैं करके दिखा देता हूँ, मैं इतना पूरा नहीं कन्वर्ट करूँगा क्योंकि काफ़ी यूज़फुल कंपाउंड होता है और काफ़ी अच्छी यील्ड मुझे मिल गई है। तो गाइस यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि मेरे पास एक थोड़ा सा प्लेट है, क्योंकि मैं टेस्ट ट्यूब निकालने गया था ना, तो टेस्ट ट्यूब मेरे अभी धुले हुए हैं, तो उसके अंदर पानी है, ठीक है, तो सूखे नहीं है। तो यहाँ पे मैं सिंपली करता क्या हूँ, थोड़ा सा copper oxide sorry copper carbonate निकाल लेता हूँ। होता क्या, मेरे दिमाग में जो होने वाला होता है ना वो चल रहा होता, तो बार बार गलती से बोल देता हूँ Copper Oxide या फिर सोडियम कार्बोनेट को Copper Carbonate बोल देता हूँ। कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं इसे जलाता हूँ और सिंपली आपको इसे हीट करना है। तो देखो जैसे मैंने इसको जैसे ही हाथ लगाया, मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा स्लो करता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखना, ये हरे कलर का है, जैसे मैं इसे हाथ लगाऊंगा ना, देखो ये काले कलर के कंपाउंड में कन्वर्ट हो जा रहा है। हो क्या रहा है कि Copper Carbonate जो है ये Copper Oxide और कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जा रहा है। तो कुछ इस तरह से आप Copper Carbonate को कन्वर्ट कर सकते हो Copper Oxide में, जो कि आप बना सकते हो copper sulphate से। तो सिंपली कुछ इस तरह से केमिकल रिएक्शंस होती हैं दोस्तों। मैं इसे अच्छे से कर लेता हूँ क्योंकि अब कर ही दिया है तो अच्छे से करता हूँ। अब सिंपली यहाँ पे देखो ये पूरा का पूरा Copper Carbonate जो कि आपको हरे कलर का दिख रहा था, अब आपको काले कलर का दिख रहा है। तो सिंपली आप कुछ इस तरह से बना सकते हो, Copper sulphate को कन्वर्ट कर सकते हो Copper Carbonate में, और Copper Carbonate कन्वर्ट कर सकते हो Copper Oxide में, और आप चाहो तो इस Copper Oxide को कन्वर्ट कर सकते हो दोबारा से copper sulphate में, सिंपली डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का रिएक्शन करवा के। और हाँ, ये बता दूं Copper Oxide दो तरह के होते हैं, एक होता है कॉपर फर्स्ट ऑक्साइड, एक होता है कॉपर सेकंड ऑक्साइड। यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड जो है ये दिखाते हैं कि कॉपर ने कितने इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं। यहाँ पे कॉपर टू ऑक्साइड यानी कॉपर सेकंड ऑक्साइड है, यानी कॉपर ने अपने दो इलेक्ट्रॉन्स दिए हैं, जो कि काला कलर का होता है। इसका जो फर्स्ट ऑक्साइड होता है ना वो रेड कलर का होता है, लाल कलर का होता है। उसका फॉर्मूला होता है सी यू टू ओ, इसका होता है सी यू ओ। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप बना सकते हो Copper Oxide और Copper Carbonate. और दोस्तों आपको कोई भी डिमांड हो, ठीक है, तो ज़रूर बताना, मैं ज़रूर पूरी करूँगा। मुझे पता है मरकरी वाली वीडियो बहुत डिमांड में है, मैं उसे भी ज़रूर लाऊंगा जल्दी से। और रॉकेट वाली भी है, तो रॉकेट वाली हो सकता है अगली वीडियो हो तो जल्दी मैं ले आऊँगा। मेरे एग्जाम सारे तो मैं थोड़ा सा बिजी हूँ, करीब अक्टूबर तक तो पूरा अक्टूबर का महीना जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।